हेलो, हाय, नमस्ते। Love Infinite चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज एक सवाल ले लेते हैं तनिष्क चौहान जी का। इन्होंने पूछा है, Angels humare saath hote hain, जैसे कि मैंने वीडियो में कहा कि Angels humare saath हमेशा होते हैं, हमारे आसपास होते हैं, हमारे हर दुख तकलीफ को सुनते हैं, जब हम उन्हें पुकारते हैं तो वो आते हैं। तो उनका सवाल है कि Angels humare saath hote hain तो हमारे साथ गलत क्यों होता है? देखिए, Angels humare saath हमेशा होते हैं जब हम पॉजिटिव रहते हैं। जब हम वाकई बहुत नेगेटिव सोच में रख चले जाते हैं, बहुत ही विक्टिमाइज सोच में चले जाते हैं, जब हमें लगता है भगवान नहीं है, Angels नहीं है, हम उन्हीं को ही गलत बोलने लग जाते हैं और भी कुछ नेगेटिव कर्मों में जुड़ जाते हैं, तो फिर Angels हमसे नाराज़ होकर हमसे रूठ जाते हैं और दूर चले जाते हैं। गलत हमारे साथ कुछ हमारे कलेक्टिव कर्मा के कारण भी होता है कि इस जन्म ने, जन्म में हमने अपने माइंड से, अपने दिमाग से जो भी स्टेप उठाया है, जो भी काम किया है, जो भी प्लान किया है और उस पर वर्कआउट कर रहे हैं, हो सकता है वो ठीक नहीं है। हम अपने ही दिमाग से अगर कर रहे हैं, ज़बरदस्ती कर रहे हैं जो कि डिवाइन के अकॉर्डिंग नहीं है, तो फिर हमें लगता है कि हमारे साथ गलत क्यों हो रहा है। हर एक अच्छे इंसान को ये हमेशा फील होता है कि मेरे साथ, मैं तो सबके साथ अच्छा करता हूँ, करती हूँ, अच्छा सोचता हूँ, सोचती हूँ, तो फिर मेरे साथ क्यों गलत होता है। ये रीज़न है एक तो आपके इस जन्म के कर्म के कारण, समटाइम टू मच गिविंग के कारण, जैसे डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी करती हैं, और दूसरा एस्ट्रोलॉजिकली बात करें तो आपके Past Life karmas, या फिर ये कहें कि आपके प्लेसमेंट ऑफ your planets, आपकी ग्रहों की स्थिति के अनुसार आपके साथ कुछ सही कुछ गलत चलता ही रहता है। दशा अंतर्दशा के हिसाब से भी आपके प्लैनेट्स आपके ऊपर प्रभाव डालते हैं कि आपको ये करना है। समटाइम आपको मकान नहीं लेना है और आप ज़बरदस्ती, आपके पास पैसे नहीं है लेकिन फिर भी आपने किसी के इन्फ्लुएंस में आके, किसी दोस्त ने ज़बरदस्ती आके आपको मकान दिला दिया, लोन में लेके, इधर से भी लोन, बैंक से भी लोन, आप नहीं चाहते थे लेकिन ले लिया गया ना, तो कर्म आपका गलत हो गया, आपने उस टाइम उस चीज़ को रोका नहीं। अब आप कहेंगे कि वो होता चला गया, तो उस समय अगर आपने उस चीज़ पे सही डिसीजन नहीं लिया तो Angels भी आपकी खास हेल्प नहीं कर पाते हैं, क्योंकि Angels से लगातार जुड़े रहने पर ही तो हेल्प मिलेगी। समटाइम हम अपने दिमाग से चलने लगते हैं ज़्यादा ही, जब बहुत पैसा आ जाता है तो इंसान का दिमाग ये कहता है मैं ही सब कुछ हूँ, मैं ही भगवान हूँ, छोड़ो Angels, मैं ही एंजल हूँ। ऐसी स्थिति आ जाती है। आपकी नहीं बात कर रही तनिष्क जी, सभी ह्यूमन बीइंग की बात कर रही हूँ, एक जो नेचुरल ह्यूमन टेंडेंसी होती है उसकी बात कर रही हूँ, ठीक है। तो डोंट टेक इट पर्सनली, मैं उसका उदाहरण दे रही हूँ इस तरह से, क्योंकि इंसान है ही ऐसा, जब थोड़ा सा मिलने लगता है तो उछलने लगता है और फिर एंजल्स उसका साथ छोड़ देते हैं, गलती करने लगते हैं, हम अपने आप को ही ज़्यादा समझने लगते हैं, अपने किए हुए कर्म को दिमाग से चलाने लगते हैं हम अपने दिमाग को, और फिर उसी हिसाब से हम कर्म करने लगते हैं। और फिर एंजल्स कहते हैं कि ये तो हमारी सुन ही नहीं रहे, ये तो मुझे पुकार ही नहीं रहे, जब वाकई किसी मदद की ज़रूरत है तो तब मुझे बुलाते हैं, जब वाकई सब कुछ हेल हो जाता है, अपने कर्म से ही खुद रोने लगते हैं, तब मुझे बुलाते हैं, तब मैं आता हूँ, मैं आती हूँ। एंजल्स ऐसे कहते हैं, देवी देवता ऐसे कहते हैं। इसीलिए तो उसके बाद भी हमारे टेस्ट होते हैं कि इतनी देर से बुला रहे हो, जब बुलाना चाहिए था तब बुलाया नहीं, अब मैं एक दो टेस्ट और लेता हूँ तुम्हारा। इसीलिए हमें ये फील होता है, हमारा दिमाग कहता है हमारे साथ गलत हो रहा है, जबकि वो हमारे टेस्ट ले रहे होते हैं। ट्विन फ्लेम जर्नी की बात करें तो समटाइम फॉल्स ट्विन फ्लेम आ जाते हैं, कार्मिक्स लोग आ जाते हैं, नार्सिसिस्ट लोग आ जाते हैं, बॉस मिल जाते हैं हमारे, ऐसे इस तरह के लोग हो जाते हैं, अड़ोसी पड़ोसी मिल जाते हैं। तो हम सोचते हैं कि हमने किसी का कुछ गलत किया नहीं, पड़ोसी आके हमारे घर पर पत्थर क्यों मार रहा है। तो ये वाली चीज़ें हो जाती हैं क्योंकि भगवान टेस्ट लेता है कि अब आप क्या स्टेप उठाएंगे, ठीक है। तो कहाँ पर आप सही जगह पर आपने रिएक्शन किया, कहाँ पे आपने सही जगह पर रिस्पॉन्ड किया, ये सारी चीज़ें आपके कर्मास में जुड़ती जाती हैं और वही कर्मास आपकी डेस्टिनी को क्रिएट करते हैं। वही कर्मास से तो आपका कैरेक्टर भी तो बनाते हैं, है कि नहीं। तो समटाइम कोई 16 साल का था, उसने जो गलतियां करी या जो अच्छे सदकर्म करे, वो 36 की एज में कुछ और करेगा, 46 की एज में कुछ और करेगा, 76 की एज में कुछ और करेगा। तो इस तरह से इनके कर्मास के ऊपर, हमारे कर्मास के ऊपर डिपेंड करता है, कर्म के ऊपर डिपेंड करता है कि हमने क्या सही किया, क्या गलत किया, उसका हिसाब किताब सब चल रहा है, सब चल रहा होता है। और हमारा दिमाग कहता है कि हम तो सही ही हैं, हमने सही सोचा, सबके लिए सब किया, और हमारे लिए क्यों गलत हो रहा है। तो एंजल्स को सिर्फ मुसीबत में ही ना बुलाएं, अच्छे समय में भी एंजल्स को थैंक्स कहें जितना ज़्यादा। इसीलिए ट्विन फ्लेम जर्नी में ये सिखाया जाता है। ये सिर्फ ट्विन फ्लेम जर्नी से ही रिलेटेड वीडियो नहीं है, मतलब जो भी ट्विन फ्लेम जर्नी में आ गया तो समझ लीजिए वो एक अच्छा ह्यूमन बीइंग बनने के लिए रेडी है। तो हमेशा थैंकफुल रहें अपनी हर एक चीज़ के लिए, आपके घर में जो भी चीज़ है उस चीज़ के लिए, आपके घर में जो भी रिलेशनशिप है जिनके साथ उनके लिए, आपके घर में जो भी धन है उसके लिए, जो भी विद्या आपके पास है उसके लिए हमेशा थैंकफुल रहें। तभी जीवन में रौनक आती है, तभी एंजल्स आपका साथ देते हैं।
इसीलिए कहते हैं कि घर में कोई भी निर्जीव चीज़ भी है, कोई नॉन लिविंग थिंग्स भी है, उसको यूँ ही ठोकर ना मारें, यूँ ही पड़े ना रहने दें। जो चीज़ यूज़ होती है उसे ही यूज़ करें, बाकी चीज़ों को या तो दान कर दें या बेच दें या इधर उधर कर दें, क्योंकि हर एक चीज़ में एनर्जी विद्यमान होती है, हर चीज़ में एनर्जी है। पैसा आपका एनर्जी है, आपके बैंक में पैसा एनर्जी है, आपके घर में पड़ी चीज़ें एनर्जी हैं। तो अपनी एनर्जीज़ को ही इन्हेंस करना होता है। आपकी एनर्जी तभी इन्हेंस होगी जब आप बहुत ज़्यादा थैंकफुल रहेंगे, ग्रेटिट्यूड में रहेंगे हर एक चीज़ के लिए, आपके माइंड के लिए, अपनी बॉडी के लिए, अपनी सोल के लिए हमेशा थैंकफुल रहें। और उसके बाद जो भी घर में चीज़ है, जो भी रिलेशनशिप्स आपके साथ हैं, जो भी आपने education प्राप्त की है, जो भी आपके अंदर स्किल्स हैं, उन सब के लिए थैंकफुल रहें। Thank you so much video को देखने सुनने के लिए। आशा करती हूँ आपको सही लगी होगी। धन्यवाद।